A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों भारतीय वायुसेना की तरफ से निकली हुई एक vacancy के बारे में। ये vacancy है INDIAN Air Force के हर एक उस स्टेशन के बारे में जहां पे इसकी vacancy निकाली गई है। ग्रुप सी का ये सारा पोस्ट है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। ग्रुप सी के पोस्ट के लिए आप भी आवेदन कर सकते हैं क्योंकि ये Civilian recruitment है और 1515 पदों की टोटल vacancy है। यहाँ पे vacancy जो है एलडीसी की है, स्टेनो की है, स्टोर कीपर की है और भी अदर वैकेंसीज भी है यहाँ पे, जिसके बारे में सारे डिटेल मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। एज क्राइटेरिया की बात कर ले दोस्तों तो यहाँ पे 18 से लेकर 25 साल तक का अभ्यर्थी जो है ये भर सकतेगा। तो जो भी कैटेगरी में आते हैं स्टूडेंट, उन कैटेगरी का फ़ायदा मिलता है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे पोस्ट भी हैं जहाँ पे आपको इसके लिए एक्सपीरियंस मांगे गए हैं, जो कि इसेंशियल भी है और डिजायरेबल भी है। अगर डिजायरेबल एक्सपीरियंस कहीं पे बोला गया है तो इसका मतलब कि वो एक्सपीरियंस नहीं भी हुआ तो आपका यहाँ पे Apply करने का मौका मिलेगा। लेकिन जहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन के साथ साथ यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस मांगा गया तो आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस बताना होगा। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से सारा डिटेल देंगे, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ सारी जानकारी देंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का Notification आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों साथ ही साथ आप सभी को एक चीज़ अपडेट देना चाहूँगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन में एक एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, जहां कि आप बिहार की परीक्षाओं की तैयारी अगर आप करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। जी हाँ, उसकी तैयारी हम आपके साथ वहां पर जुड़कर भी कराएंगे। ओके दोस्तों, ये आपको एक टेलीग्राम का लिंक यहाँ पे मिलेगा अबाउट वाले सेक्शन में। तो आप चैनल के अबाउट सेक्शन में जब जाएंगे तो आपको टेलीग्राम भी ज्वाइन करने का मौका मिलेगा, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे आपको फ़ायदे मिलेंगे, इसका फ़ायदा आप ज़रूर देख सकते हैं। चलिए सारे लिंक मैं आपको पीडीएफ के साथ साथ यहाँ पे शेयर भी कर देता हूँ, जो भी Notification अपडेट करता हूँ तो ज़रूर देख लीजिएगा इसको यहाँ पे। तो दोस्तों जब हम बात करेंगे यहाँ पे भारतीय वायुसेना की, और ये vacancy है दोस्तों ग्रुप सी Civilian पोस्ट, यानी कि कोई भी छात्र बाहर से Apply कर सकता है। लेकिन ये कौन-कौन से जोन के लिए निकाला गया है और ये क्या ऑनलाइन है, तो नहीं, ये ऑफलाइन है। यहाँ पे आपको पोस्ट करना है अपने सारे डॉक्यूमेंट्स Apply करने के लिए। दोस्तों यहाँ पे वो सारा डिटेल दिया गया है, पोस्टल एड्रेस दिया गया है और किस इस जगह पे कौन से पोस्ट की यहाँ vacancy है ये बताया गया है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, नंबर ऑफ vacancy यहाँ पे बताई गई है, कैटेगरी वाइज वैकेंसीज बताई गई है। लेकिन ये आपको नहीं देखना है, मैं आपको जो इंपॉर्टेंट अपडेट दिखलाना चाहता हूँ वो देख लीजिए। दोस्तों अगर हम पूरी वैकेंसीज की बात करेंगे तो काफ़ी लंबा वीडियो बन जाएगा। यहाँ पे शॉर्ट डिटेल में आपको बता देना चाहते हैं। देखिए एज क्राइटेरिया की यहाँ पे बात की गई है। एज क्राइटेरिया यहाँ पे 18 से 25 साल तक का बोला गया है, ये भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ओके, अब दोस्तों एज रिलैक्सेशन उन सभी अभ्यर्थियों को मिलेगा जो कि ओबीसी, एससी, एसटी और फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं या फिर एक सर्विसमैन है, उनको यहाँ पे मिल सकता है। दोस्तों ये सारा डिटेल आपको यहाँ से पढ़कर मिल जाएगा। इसका पीडीएफ मैंने आपको शेयर कर दिया है टेलीग्राम पे, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। इनफैक्ट दोस्तों यहाँ पे जो पोस्ट हैं उनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं, सैलरी क्या मिलेगी, क्वालिफिकेशन और एक एसेंशियल एक्सपीरियंस क्या होना चाहिए, इसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों पहला जो पोस्ट है यहाँ पे सीनियर कंप्यूटर ऑपरेटर का पोस्ट है।
जिसके लिए आप यहाँ पे लेवल फाइव और सेवन सीपीसी के तहत आपको ये सारा डिटेल यहाँ पे सैलरी बेस्ड होगा। यानी कि लेवल फाइव कहने का मतलब है ग्रुप सी का अच्छा क्रीम पोस्ट है, लेकिन इसमें आपको चाहिए एक्सपीरियंस। यहाँ पे बोला गया है एसेंशियल में कि ग्रेजुएशन आपका मैथमेटिक्स या तो स्टैटिक पार्ट में होना चाहिए। दोस्तों आप सभी को उसके साथ साथ एक साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग में। तो यहाँ से ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है। जी हाँ, जिनके पास एक साल का एक्सपीरियंस है इलेक्ट्रॉनिक्स डेटा प्रोसेसिंग का, वो छात्र आवेदन करेगा और मैथ में उनका ग्रेजुएशन होना चाहिए या तो स्टैटिक्स में, ठीक है। अच्छा, दूसरा पोस्ट है दोस्तों स्टोर का। तो यहाँ पे लेवल फोर की वैकेंसी है, लेवल फोर का जो सैलरी पे स्केल है सेवन सीपीसी के तहत ही भी आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। लेकिन अगर हम क्वालिफिकेशन की बात कर ले दोस्तों, तो कोई भी ग्रेजुएट इसके लिए आवेदन कर सकता है, कोई भी ग्रेजुएट, है ना। जैसे कि आप साइंस से हैं, आर्ट्स से हैं, कॉमर्स से हैं, तो भी आप कर सकते हैं। लेकिन डिजायरेबल यहाँ पे है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, experience in handling store and the keeping account and the store concern with the repute in the public of the private sector. अब यहाँ पे जो बोला गया है ये डिजायरेबल एक्सपीरियंस है, यानी कि नहीं भी है तो आप इसके लिए आवेदन जरूर कीजिएगा। कितने पोस्ट हैं ये आपको ऊपर जो अभी दिखला रहा था वहाँ से आपको पता चल जाएगा, कैटेगरी वाइज भी सीट यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। ये तो हो गया दोस्तों ग्रेजुएशन का। अब दोस्तों यहाँ पे स्टेनो जीडीई टू का पोस्ट है। अब यहाँ पे लेवल फोर का ही वहाँ पे सैलरी स्केल होगा और सेवन सीपीसी के तहत आपको ये सैलरी मिलेगी। दोस्तों इसमें आपको मांगा गया है ट्वेल्थ पास स्टूडेंट। सिंपल सी बात है, अगर आपने प्राइवेट से भी ट्वेल्थ किया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप आवेदन कीजिएगा। लेकिन आपके पास स्किल होना चाहिए। कैसा स्किल? तो 10 मिनट में 80 वर्ड पर मिनट का टाइपिंग स्किल होना चाहिए। या फिर अगर ट्रांस ट्रांसक्रिप्ट जो स्क्रिप्शन लिखते हैं आप, है ना, ट्रांसक्रिप्शन लिखते हैं, वो 50 मिनट में पैंसठ इंग्लिश का और पैंसठ मिनट में हिंदी का आपको कंप्यूटर पे टाइपिंग का स्पीड होना चाहिए। ओके दोस्तों, एलडीसी का भी पोस्ट है यहाँ पे, जो कि लेवल टू का पे पे स्केल होगा, जो कि कम सैलरी होगा, दस से बारह हज़ार पंद्रह हज़ार तक की सैलरी हो सकती है। सेवन सीपीसी के तहत आपको ये मिलेगा। इसके लिए जो छात्र ट्वेल्थ किया है आवेदन कर सकता है, उनके पास भी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, पैंतीस वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश में और तीस वर्ड पर मिनट इन हिंदी में कंप्यूटर पर टाइपिंग मांगा जाएगा। तो दोस्तों ये आपको पढ़ना होगा, देखना होगा कैसे आपका यहाँ पे टाइपिंग स्पीड है, देखना जानना होगा। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे टोटल देखा जाए तो अगर हम बात करें तो टोटल 26 पोस्ट हैं, 26 पोस्ट, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो अपडेट आपको दूंगा, यहाँ पे सारी चीज़ें ध्यान से सुन लीजिएगा। हिंदी टाइपिस्ट का पोस्ट है दोस्तों यहाँ पे, इसका भी सेम सैलरी स्केल है, ट्वेल्थ पास यहाँ पे चाहिए और आपका टाइपिंग स्पीड सेम चाहिए यहाँ पे। स्टोर कीपर का भी यहाँ पे लेवल टू का ही यहाँ पे सैलरी स्केल है और एसेंशियल है यहाँ पे ट्वेल्थ का पास होना चाहिए आपका, ठीक है, किसी भी बोर्ड से हो, और डिजायरेबल एक्सपीरियंस मांगा गया है, यानी कि अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो चलेगा। यहाँ पे अकाउंट्स में आपका होना चाहिए एक्सपीरियंस, ठीक है। तो प्राइवेट या पब्लिक सेक्टर का दोनों का ही काउंट होगा यहाँ पे। दोस्तों सातवां पोस्ट है सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर का, यहाँ भी सैलरी स्केल सेम है और एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैट्रिक पास वाले छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे, लेकिन उनके पास जो है जो सिविल ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, यानी कि जो आप लोग के पास, हमारे पास जो लाइसेंस होता है वो होना चाहिए वहाँ पे आपके पास, तभी आपको यहाँ पे गाड़ी चलाने का मौका मिलेगा। तो लाइसेंस होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया भाई कि आप कम से कम दो साल से गाड़ी चला रहे हैं, इसका एक प्रूफ देना होगा आपको। दोस्तों आठवां पोस्ट है यहाँ पे कुक का। कुक का है जो ये सेम सैलरी स्केल है यहाँ पे लेवल टू का ही है और यहाँ पे दोस्तों मैट्रिक पास आपसे मांगा गया है और एक साल का एक्सपीरियंस बोला गया है कि आपके डिप्लोमा कैटरिंग होना चाहिए, अगर आपने किया है तो ठीक है, नहीं तो आप छोड़ दीजिएगा, इसको मत भरिएगा क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस है, अच्छा खाना नहीं बनाइएगा तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो नौवां पोस्ट है दोस्तों यहाँ पे पेंटर का, जो कि इसमें स्किल मांगा गया है। दसवीं पास तो ज़रूरत है ही यहाँ पे, और आपको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ज़रूरत है पेंटर में, यानी कि आईटीआई आपका होना चाहिए दसवीं पास के साथ साथ। तो ये लेवल टू का ही आपका यहाँ पे सेल्स पे स्केल होगा। दसवां पोस्ट है दोस्तों कंप्यूटर का, सॉरी कारपेंटर का, यहाँ भी लेवल टू का सैलरी स्केल होगा और दोस्तों दसवीं पास मांगा गया है और आपका आईटीआई होना चाहिए दोस्तों कारपेंटर में, तो ये ध्यान रखिएगा। जो एक सर्विसमैन है वो छोड़ सकते हैं, उनके लिए मतलब नहीं भी है आईटीआई तो वो अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे फिलहाल कारपेंटर के लिए। दोस्तों ग्यारहवां पोस्ट है आया का या वार्ड सहायिका का, ये लेवल वन का पे स्केल है, मतलब सात आठ हज़ार रुपये सैलरी इनकी होगी, ध्यान रखिएगा। एसेंशियल यहाँ पे मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए आपका, आया है तो आया बनना चाहती हैं तो। और डिजायरेबल अगर एक साल का एक्सपीरियंस है आया का या नर्सिंग का या फिर आपको यहाँ पे हॉस्पिटलिटी का, तो आप यहाँ आवेदन कर सकती हैं या कर सकते हैं। सवाल नंबर यहाँ पे देखिए बारह नंबर है, यहाँ पे सवाल कह रहा हूँ, ठीक है। हाउस कीपिंग का है जो कि फीमेल स्टाफ चाहिए इनको, सफाई वाली चाहिए इनको, लेवल वन का ही यहाँ पे पे स्केल बोला जाएगा इनको देने के लिए। और मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए किसी भी बोर्ड से आप हैं तो, यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है सफाई वाली के लिए, लेकिन फीमेल चाहिए। हाउस कीपिंग स्टाफ चाहिए इनको, लेवल वन का स्केल है यहाँ पे, मैट्रिक पास वाले छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे। दोस्तों लॉन्ड्री मैन का भी पोस्ट है यहाँ पे, एसेंशियल और डिजायरेबल यहाँ पे एक्सपीरियंस चाहिए, दसवीं पास तो है ही, अगर एक साल का एक्सपीरियंस है धोबी का तो आप यहाँ पे ज़रूर आवेदन कीजिएगा। ओके, अगर नहीं है तो भी कीजिएगा क्योंकि आपके पास यहाँ पे डिजायरेबल मांगा गया है। मेस स्टाफ के लिए दोस्तों यहाँ पे बोला गया है कि लेवल वन का पे स्केल होगा और मैट्रिक पास होना चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। मल्टीटास्किंग यानी कि एमटीएस का भी पोस्ट है यहाँ पे, एसेंशियल क्वालिफिकेशन मैट्रिक पास होना चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस है मैन वॉच या फिर लेजर का या फिर जनरेटर का ऑपरेटर का, तो आप यहाँ पे आवेदन कर लीजिएगा, है ना, आपके पास एक्सपीरियंस है तो एमटीएस में आपसे ये बोला गया है। दोस्तों अगला पोस्ट है वैक्यूलिनाइजर का, यहाँ पे दोस्तों लेवल वन का यहाँ भी है, मैट्रिक पास यहाँ भी बोला गया है और डिजायरेबल है यहाँ भी एक्सपीरियंस आपका दोस्तों, ठीक है। ये सारे डिटेल यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। टेलर का भी पोस्ट है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे टीन स्मिथ का भी यहाँ पे है और कॉपर स्मिथ का भी है और फायरमैन का। तो फायरमैन का देख लेते हैं, लेवल टू का पे स्केल होगा, एसेंशियल में मैट्रिक पास मांगा गया है और must have training in the fire fighter with the fire fighter state service recognise, आपके पास सर्टिफिकेट है या फिर आपने जानते हैं कैसे आपका ट्रेनिंग हुआ है तो ही आप इसके लिए आवेदन कीजिएगा दोस्तों। ये डिजायरेबल एसेंशियल दोनों ही यहाँ पे क्वालिफिकेशन में थोड़ा सा यहाँ पे ज़रूरत मांगा गया है। तो फायरमैन का भी पोस्ट है यहाँ पे दोस्तों, ध्यान दे दीजिएगा, फिजिकली आपको फिट होना जरूरी है। फायर इंजन ड्राइवर का भी पोस्ट यहाँ पे निकाला गया है दोस्तों। आपको बता दें कि मैट्रिक पास तो होना चाहिए, लेकिन must have the last three year experience होना चाहिए ड्राइविंग का इसमें हैवी व्हीकल में, और उसका सर्टिफिकेट भी, आपका लाइसेंस भी होना चाहिए। और डिजायरेबल है एक्सपीरियंस का यहाँ पे, अगर नहीं भी है एक्सपीरियंस तो आवेदन कर सकते हैं, लेकिन ये जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है उसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उससे यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे फिटर का और है ट्रेडमैन का, जिसके लिए आप आवेदन बिल्कुल कर सकते हैं दोस्तों। और एक पोस्ट है दोस्तों यहाँ पे वर्कर का, जो कि लेदर वर्कर है और टर्नर का है, और है दोस्तों वायरलेस का। तो यहाँ पे इनके लिए सभी पे स्केल जो है लेवल टू का है, और यहाँ पे जो वायरलेस ऑपरेटर का है वो लेवल फोर स्केल का है। तो यहाँ पे अच्छी खासी आपको मिल सकती है, लेकिन आईटीआई मांगा गया है यहाँ पे दोस्तों वायरलेस में, ठीक है। तो ये आपके दोस्तों सारे क्या हैं तो पोस्ट हैं जिसके की क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया थी, जो कि मैंने आपको पहले बता दिया। अब मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है यहाँ पे, तो ये आप यहाँ पे जान सकते हैं। All applicant will be scrutinise, यहाँ पे स्क्रूटनी किया जाएगा आपको, age limit, minimum qualification, document verification, इसके जरिए फिर आपको यहाँ पे आपको कॉल लेटर भेजा जाएगा ताकि आप आके यहाँ पे ज्वाइन कर सकें। Last Date आपका देखिए Apply करने का तीस दिन है, यानी कि तीन अप्रैल से लेकर नौ अप्रैल के बीच में इसका Notification जारी किया जाएगा। और दोस्तों ये जो है तीस अप्रैल तक Last Date है इसको आवेदन करने का, ठीक है। अब आवेदन करने का कैसे प्रक्रिया है यहाँ पे बताया गया पैरा नंबर सिक्स में। जी हाँ दोस्तों, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं और इच्छुक उम्मीदवार हैं, तीस दिन के अंदर ही ये सारे डॉक्यूमेंट्स, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो भी क्वालिफिकेशन के हैं, एज को लेकर है या टेक्निकल क्वालिफिकेशन को लेकर, ये सारा चीज़ आप अपना जो है एक फ़ोटो कॉपी करा के इसका अटेस्टेड करवा लीजिएगा, सेल्फ अटेस्ट कर लीजिएगा यहाँ पे, और इसको दोस्तों भेज देना है, पोस्ट कर देना है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे पोस्ट करना है, ये पैरा नंबर सिक्स के डी में दिया गया है दोस्तों, ठीक है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं application for the post of and category wise, यहाँ पे आपको बताना होगा इसमें। अभी देखिए यहाँ पे नीचे आएंगे तो ये आपका परफॉर्मा है, ठीक है, प्रोफॉर्मा यानी कि Application भरने का है। तो इस फॉर्म को भी भरिएगा, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच कीजिएगा, फोटो चिपकाइएगा, फोटो चार इसमें डाल दीजिएगा। फोटो डालने के बाद दोस्तों इस खाने को छोड़ दीजिएगा जो कि ऑफिशियल है, और इसको भी छोड़ दीजिएगा जो कि वहाँ से आपको एज ए एडमिट कार्ड भेजा जाएगा। तो ये इसका एक प्रिंट निकाल लीजिएगा। ये लिंक जो है, ये आपका जो पीडीएफ है, ये मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर रहा हूँ, तो वहाँ से आप जाके सारी डिटेल चेक भी कर सकते हैं। पूरा Notification पढ़ लीजिएगा, मैंने जितना भी अपडेट है वो आपको बता दिया है, किस कैटेगरी में कितना सीट है ये ऊपर वाले सेक्शन में यहाँ पे सब बताया गया है, कैटेगरी वाइज है ना, पोस्ट वाइज और कैटेगरी वाइज, तो आपको यहाँ से देखना पड़ेगा, ठीक है। तो जिसके लिए आप हैं एलिजिबल उसके लिए आवेदन कीजिए, और यहाँ से जो भी अपडेट आपसे पूछना चाहते हैं तो पूछ लीजिएगा। और अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। पंद्रह सौ पंद्रह पदों की ये टोटल vacancy थी है दोस्तों, धन्यवाद।